No government jobs, no subsidies, no promotion for those with more than two children. ऐसा मैं नहीं, यूपी का एक नया ड्राफ्ट बिल कहता है। क्या है ये ड्राफ्ट बिल? यूपी की गवर्नमेंट इसे क्यों लाना चाहती है? इससे प्रॉब्लम्स क्या होंगे? इससे बेनिफिट किन किन को होगा? और कैसे यूपी के कुछ पॉलिसी रूल्स एक जुमला भी हो सकती है? ये सब जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम है Prajak and let's get started. Recently एक नॉट सो शॉकिंग न्यूज सामने आई है। नॉट सो शॉकिंग इसलिए कह रहा हूं क्योंकि उत्तर प्रदेश के पहले आसाम ने भी कुछ ऐसी ही Two-Child Policy वाली बात अपने स्टेट में लागू करने के लिए कही थी। अब हुआ यह है कि उत्तर प्रदेश के स्टेट लॉ कमीशन ने अपने वेबसाइट में यह कहा है कि वो एक बिल लाना चाहते हैं जिससे कि उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन कंट्रोल में आ जाए, पॉपुलेशन स्टेबलाइज्ड हो और उस स्टेबलाइज्ड पॉपुलेशन का कल्याण भी हो। मैं आपको एक बात यहाँ पे बता दूं कि उत्तर प्रदेश जो है वो देश का चौथा सबसे बड़ा राज्य है और पॉपुलेशन वाइज वो सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड है। ये जो नया ड्राफ्ट बिल है जिसका टाइटल है the Uttar Pradesh control stabilization and welfare bill 2021, इसको उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने 10 जुलाई 2021 को इंट्रोड्यूस कर दिया था और साथ ही साथ ये भी कहा कि वो वेलकम करते हैं suggestions from the common man, from the common people, आम जनता टिल 19 जुलाई 2021। मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि ये जो नया बिल है इसको ड्राफ्ट किया है उत्तर प्रदेश हेल्थ डिपार्टमेंट ने based on the findings of the national family health survey. जब अथॉरिटी से पूछा गया कि भाई ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी कि गवर्नमेंट को Two-Child Policy वाला बिल इंट्रोड्यूस करना पड़ा, तो उनका ये कहना था कि उत्तर प्रदेश में जो है रिसोर्सेज काफी लिमिटेड है और इन लिमिटेड रिसोर्सेज से बढ़ती हुई पॉपुलेशन की डिमांड पूरी नहीं की जा सकती। इनफैक्ट इस पॉपुलेशन को मैनेज करना और रिसोर्स सप्लाई और डिमांड का जो कनेक्शन है उसको मैनेज करना वो भी काफी बर्डनसम हो गया है। बट जब ये प्रपोज्ड ड्राफ्ट बिल एक एक्ट बन जाएगा, of course after getting the stamp from the governor, assent from the governor, तब काफी सीरियस और स्ट्रिक्ट मेजर्स लिए जा सकते हैं उन सभी लोगों पे जो फ्लाउट करते हैं या फिर जो एडहियर नहीं करते Two-Child Policy के नॉर्म का। स्टार्टर्स के लिए अगर मैं कहूँ तो अगर ये बिल एक्ट बन जाता है तो कोई भी व्यक्ति जिसके दो से ज्यादा बच्चे हैं उनको डिबार किया जाएगा from getting any benefits from the government sponsored schemes. मतलब वो सारे स्कीम्स जो गवर्नमेंट निकालती है उसका लाभ नहीं होगा उन सारे लोगों को जिनके दो से ज्यादा बच्चे हैं। नेक्स्ट, वो सारे लोग इनएलिजिबल हो जाएंगे to apply for the government jobs under the state government, UP government. इतना ही नहीं, अगर आपके दो से ज्यादा बच्चे हैं तो आप लोकल बॉडी इलेक्शंस जैसे कि पंचायत, जिला परिषद, उसमें आप कंटेस्ट नहीं कर सकते, उसमें आप लड़ नहीं सकते। और अगर आप ऑलरेडी एक गवर्नमेंट जॉब में हैं तो ये बिल आने के बाद आपकी प्रमोशन भी रोक दी जा सकती है। इतना ही नहीं, घर वालों को एक फैमिली में सिर्फ चार लोगों को ही राशन देने का क्लॉज इस नए बिल में डाला गया है। And last but not the least, अगर आपको गवर्नमेंट सब्सिडी का कोई फायदा हो रहा है तो ये एक्ट आने के बाद आपको वो फायदा भी नहीं मिल सकता। ये जो भी हमने अभी पॉइंट्स देखे इनका भी हम ऑपरेशन करते हैं।
लेट्स क्रिटिकली एनालाइज कि ये सारे प्रॉब्लम्स क्या कहते हैं और इसके इंप्लीकेशंस क्या हो सकते हैं। पहला, no benefit from the government schemes. सही बोलो तो अगर इसके बारे में हम बात नहीं करें तो ही बेहतर है। हम सबको पता है कि 20 लाख करोड़ के पैकेज का क्या हुआ। गवर्नमेंट हवा में बात कर देती है कि हम आपका कल्याण करेंगे, इतने सारे पैसे आपके कल्याण में लगाएंगे, बट उन सारे गवर्नमेंट स्कीम्स का, उन पैसों का ग्राउंड रियलिटी में कुछ, कुछ एक्चुअली होता हुआ दिखता नहीं है। तो मुझे लगता है कि ये जो Two-Child Policy वाला भी जो एक, एक नया गेम, एक नया बॉल डाला गया है, ये भी लोगों को गवर्नमेंट स्कीम्स ना देने के लिए एक और बहाना हो सकता है। Second, ineligible for the government jobs. Unemployment rate जो है वो अपने पीक पर थी, 23% उसने टच किया था 2020 में, और अभी भी 2021 में हमारी स्थिति कुछ सुधरी हुई नहीं है। हम अभी भी 10-11% के अनएम्प्लॉयमेंट रेट से चल रहे हैं, जो कि बिल्कुल भी सीरियस बात है। और यही क्या, गवर्नमेंट को सालों और सालों लग जाते हैं सिर्फ एग्जाम्स कंडक्ट करने के लिए, फिर उस एग्जाम्स के रिजल्ट्स डिक्लेयर करने के लिए और थोड़े बहुत साल निकल जाते हैं। तो ऐसी गवर्नमेंट से नॉर्मल टाइम्स में भी गवर्नमेंट जॉब मांगना एक चैलेंजिंग टास्क है। तो Two-Child Policy आने के बाद तो बाबा पता नहीं क्या होगा। नेक्स्ट है सिर्फ 4 लोगों के लिए राशन। अब ये जो लाइन है वो सुन के ही आपको समझ जाना चाहिए कि ये हर लेवल पे कितना गलत है, कितना अनडेमोक्रेटिक है। चलो एक सिचुएशन ले लेते हैं। समझो एक फैमिली है यूपी में, 5 लोगों की फैमिली है, हस्बैंड वाइफ और उनके 3 बच्चे। अब हस्बैंड वाइफ और पहले 2 बच्चों को तो उनको राशन मिल गया, फिर पांचवें वाले का क्या करेंगे? उसको राशन नहीं देंगे, उसको खाना नहीं देंगे, या राशन कार्ड में उसका नाम नहीं डालेंगे। और समझो अगर ये फैमिली बीपीएल कैटेगरी, मतलब बिलो पॉवर्टी लाइन वाली कैटेगरी में आती है और उसको ये नॉलेज नहीं है, ये अवेयरनेस नहीं है कि Two-Child Policy वाला कोई एक सिस्टम, कोई एक नया लॉ आया है, तब गवर्नमेंट क्या करेगी? मोर ओवर सिंस पांचवें बच्चे का नाम नहीं है राशन कार्ड के लिस्ट में, तो ऐसे केस में क्या उसको अलग राशन कार्ड मिल सकता है? और जब वो बड़ा होगा और अपनी खुद की एक फैमिली स्टार्ट करेगा तो क्या उसको और उसकी फैमिली को तब भी और राशन कार्ड नहीं मिलेगा? बहुत सारी लेवल्स पे सोचने वाली बात है ये। नेक्स्ट है no subsidy. अगर आप बारीकी से इस गवर्नमेंट के मूव्स पर ध्यान देते होंगे तो आपको ये पता होगा कि सितंबर 2020 में इस गवर्नमेंट ने कुकिंग गैस पर सब्सिडी दे दी जाती थी उसको बंद करवा दिया। तो फिर उत्तर प्रदेश में अगर 2 से ज़्यादा बच्चे होंगे और फिर सब्सिडी नहीं मिलेगी तो ये कोई शॉकिंग बात नहीं है। इनफैक्ट मुझे ऐसा लगता है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कि ये जो नया Two-Child Policy वाला बिल लाया गया है ये कुछ स्टेप्स में से और एक स्टेप है strategically to take away the rights, democratic rights from the citizen under the garb of population control. अब जब हमने सारे नेगेटिव पॉइंट्स देख लिए हैं, अब ये देखते हैं कि गवर्नमेंट क्या ऑफर करती है, क्या इंसेंटिव्स देती है टू those जिनके 2 बच्चे हैं या उससे कम बच्चे हैं। यूपी गवर्नमेंट ने अपने इस नए बिल में काफी इंटरेस्टिंग और आकर्षक क्लॉजेस और इंसेंटिव्स डाल के रखे हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके 2 या उससे कम बच्चे हैं तो आपको एक डिस्काउंटेड रेट पर हाउसिंग लोन मिल सकता है, आपको रिबेट्स और रिफंड्स मिल सकते हैं आपके वाटर और इलेक्ट्रिसिटी बिल्स पर। इतना ही नहीं, अगर आप एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और आप खुद को वॉलंटरीली स्टेरलाइज कर देते हैं 2 बच्चे होने के बाद, तो आपको एडिशनल दो इंक्रीमेंट्स मिल जाएंगे आपके पीरियड ऑफ सर्विस में ही, और आपको एक साल का मतलब बारह महीने का एक मैटरनिटी या फिर पैटर्निटी लीव भी मिलेगा डिपेंडिंग ऑन द केस, पूरी सैलरी के साथ, और आपको और आपके स्पाउस को पूरी हेल्थ फैसिलिटी और इंश्योरेंस कवरेज भी मिलेगा। और अगर कोई व्यक्ति ये डिसाइड करता है कि सिर्फ एक बच्चा होने के बाद ही वो वॉलंटरीली खुद को स्टेरिलाइज कर देता है, तो उसको और उसके बच्चे को एडिशनल फ्री हेल्थ फैसिलिटी और इंश्योरेंस कवरेज मिलता है उस बच्चे को जब तक कि वो बीस साल का नहीं हो जाता। मोर ओवर ये जो सिंगल बच्चे हैं उनको एक प्रेफरेंस दिया जाएगा सारी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में यूपी के और आईआईएम्स और एम्स में भी। ऑल्सो ये सिंगल बच्चे ऑटोमेटिकली एलिजिबल हो जाते हैं for higher studies, free higher studies graduation तक की, और उनको फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा गवर्नमेंट जॉब्स में भी, और केस टू केस स्कॉलरशिप्स का भी प्रावधान दिया गया है। और एक इंटरेस्टिंग चीज है कि पब्लिक सर्वेंट्स जो है, अगर वो एक चाइल्ड के बाद खुद को स्टेरिलाइज कर देते हैं तो उनको इन ऑल चार इंक्रीमेंट्स मिलेंगी अपने पूरे कार्यकाल में। ऑल्सो एक अस्सी हजार रुपए का लमसम अगर लड़का हुआ तो, और एक लाख रुपए का लमसम अगर लड़की हुई तो उस कपल को दिया जाएगा जो कपल बिलो पॉवर्टी लाइन में रहती है और सिर्फ उनको एक ही बच्चा है। एंड ऑफकोर्स वो खुद को स्टेरिलाइज करते हैं एक बच्चा होने के बाद। ये सारे इंसेंटिव्स बेनिफिट्स सुनने के लिए बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत सही लग रहा है, पर मैं आपको बता दूं कि ये काफी डिफिकल्ट होने वाला है योगी गवर्नमेंट के लिए, क्योंकि ये जो क्लॉजेस डाले हैं इस पर्टिकुलर बिल में, ये काफी और काफी, मैं तो कहता हूँ नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होंगे इंप्लीमेंट करने के लिए। मेरी ओपिनियन में ये सारे इंसेंटिव्स जो है just like other benefits from the government, ये एक जुमला है। मतलब खुद ही सोच के देखिए कि कोई एक बंदा है जो बिलो पॉवर्टी लाइन में आता है, बहुत ही गरीब है, इलिटरेट है और हैंड टू माउथ जीता है, मतलब जब कमाएगा तब खाएगा। ऐसे व्यक्ति के लिए ज्यादा बच्चे होना इन अ वे ज्यादा सोर्सेस ऑफ इनकम होने जैसा है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये सही है, बट दैट्स द रियलिटी. क्योंकि ऐसे गरीबों के लिए सबसे बड़ी चिंता की बात यह होती है कि वो रात को खाएंगे क्या, रादर देन कि वो पढ़ेंगे क्या। और ऐसे गरीब लोगों को ये बताना कि आप एक ही बच्चा प्लान कीजिए, मेरे हिसाब से ये गरीब हटाओ मूवमेंट है रादर देन गरीबी हटाओ। सिर्फ यही नहीं तो लोगों को ये लालच देना कि आपका अगर सिर्फ एक ही बच्चा होगा तो उसको गवर्नमेंट जॉब में प्रेफरेंस मिलेगी, ये भी काफी डिबेटेबल इशू है। डिबेटेबल इसलिए क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में साफ साफ लिखा है कि इंडिया के हर नागरिक को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगी गवर्नमेंट जॉब्स में। If we consider India as a whole, तो पूरी इंडिया में Two-Child Policy नहीं है और वन चाइल्ड पॉलिसी भी नहीं है जैसे कि चाइना की थी कुछ सालों पहले। इनफैक्ट अभी तो चाइना ने अपने उस पॉलिसी को भी रिलैक्स कर दिया है। बट मुझे लगता है कि इंडिया के जो दो स्टेट्स है, उत्तर प्रदेश और आसाम, जो कि बीजेपी मेजोरिटी स्टेट्स है, उन्होंने ये डिसाइड कर लिया है कि वो Two-Child Policy अपने स्टेट्स में लागू कर देंगे और स्ट्रेटेजिकली It's my opinion, strategically ये पूरे देश में भी Two-Child Policy लागू करवाना चाहते हैं। बट मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा कि पॉपुलेशन एज अ सब्जेक्ट जो है वो कॉन्करेंट लिस्ट में आता है, मतलब स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों भी लॉज बना सकते हैं इस सब्जेक्ट पर, जो कि है population control and family planning. But यहाँ पर एक कैच है और वो ये कि अगर सर्टेन पॉलिसी नॉर्म्स अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन के उस दायरे में नहीं बैठते, कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन करते हैं, तो ऐसे सारे पॉलिसीज, नॉर्म्स और रूल्स को नल एंड वॉइड माना जाएगा। बट अगर आप अपना एक ओपिनियन फॉर्म करना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूंगा कि आप as an informed and unbiased citizen population को as an asset and also a danger समझे। दोनों भी साइड से इसको देखने की कोशिश करें। डेंजर इसलिए क्योंकि सही में इंडिया के पास अपनी पॉपुलेशन को देने के लिए सारे रिसोर्सेज नहीं है, पर्याप्त रिसोर्सेज नहीं है। आप भूल गए क्या सेकेंड वेव में जो हुआ था ऑक्सीजन क्राइसिस, सिर्फ ऑक्सीजन देने के लिए हमारे पसीने छूट गए थे, याद है ना? बट ऐसे स्ट्रिक्ट लॉज बनाकर पॉपुलेशन को कंट्रोल में लाना भी कोई डेमोक्रेटिक मूव नहीं है। अगर सही मानों में बात करें तो गवर्नमेंट जो है वो अपने फेलियर को छुपाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि वो सक्षम नहीं है उतनी एक, एक मास कैंपेन क्रिएट करे और रिमोट एरियाज में, दूर दराज एरिया में लोगों को ये बताए, इलिटरेट लोगों को जो पढ़े लिखे नहीं है उन लोगों को कि ज़्यादा बच्चे होने के नुकसान क्या है और कम बच्चे होने से फायदा क्या होता है। तो ऐसे लॉज बनाकर इनडायरेक्टली लोगों को ये फोर्स करना कि वो दो ही बच्चे कर सकते हैं, ये अनडेमोक्रेटिक है हर लिहाज से। ऑल्सो डेंजर के साथ साथ मैंने आपको ये भी कहा था कि पॉपुलेशन को जो है वो एसेट भी मानना चाहिए, लेकिन हम उसको एसेट तब मानेंगे जब गवर्नमेंट मूलभूत सुविधाएं जैसे कि लाइवलीहुड और स्किल्स, एजुकेशन दे अपने उस बढ़ती हुई पॉपुलेशन को। ज़्यादा employment opportunities, improved skills, improved education, ये इंडिया की जीडीपी ग्रोथ के लिए काफ़ी बेनिफिशियल हो सकती है। इनफैक्ट एक चेन बन सकता है, अगर हम अच्छी स्किल्स दे, अच्छी एजुकेशन दे, तो हमारा डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग जो है वो एक्सेलरेट होगा, उसमें बढ़ोतरी आएगी और उससे लाइफस्टाइल जो है हमारे लोगों का वो भी इंप्रूव हो सकता है। और improved better lifestyle with good quality education, ये दो चीजें ही काफी है कि लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकालने के लिए। और जब वो पॉवर्टी से बाहर आएंगे तब ऑटोमेटिकली वो पॉपुलेशन भी अपने कंट्रोल में लाएंगे, इवन विदाउट स्टेरिलाइजेशन। सीरियसली इस गवर्नमेंट को जो है ये सोचना चाहिए कि ये जो चेंज लाना चाहती है वो किस प्रकार लाना चाहती है। अपार्ट फ्रॉम दिस लॉ, ये जो नया बिल है Two-Child Policy वाला, उससे अलग अगर दूसरा कोई वे लेते हैं जो कि मोर डेमोक्रेटिक हो और अपहोल्ड करे हमारे डेमोक्रेटिक वैल्यूज को, तो I think in the long run ये बेटर होगा both for the government and also for the people. इस दूसरे पाथ से सिर्फ होगा ये ही कि अल्टीमेटली इंडियंस को जो है अच्छी एजुकेशन मिलेगी और उनके लाइफस्टाइल में भी इंप्रूवमेंट आएगी। आप क्या सोचते हैं यूपी गवर्नमेंट के इस मूव के बारे में? आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। ऑल्सो आपने ये देखा होगा कि ऐसे वीडियोस लाने के लिए काफी रिसर्च करना पड़ता है। So I would request you to subscribe to my channel and share with your friends. It's like a reward to me. Thank you very much. My name is Prajak and I'll see you in the next informative video.